रोमियों के नाम पॉलुस प्रेवित की पत्री चवदुआ अध्याय जो विश्वास में निर्बल है उसे अपनी संगती में ले लो, परंतु उसकी शंकाओं पर विबात करने के लिए नहीं, क्योंकि एक को विश्वास है कि सब कुछ खाना उचित है, परंतु जो विश्वा विश्वास में निर्बल है, वह साग पात ही खाता है, और खाने वाला न खाने वाले को तुछ न जाने, और न खाने वाला खाने वाले पर दोश न लगाए, क्योंकि परमेश्वर ने उसे ग्रहन किया है, तु कौन है जो दूसरे के सेवक पर दोश लगाता है, उसका स्थ फिर ही कर दिया जाएगा, क्योंकि प्रभू उसे स्थिर रख सकता है। और न कोई अपने लिए मरता है, क्योंकि यदि हम जीवित हैं, तो प्रभू के लिए जीवित हैं, और यदि मरते हैं, तो प्रभू के लिए मरते हैं। सामने खड़े होंगे, क्योंकि लिखा है कि प्रभू कहता है, मेरे जीवन की सौगंध, कि हर एक घुटना मेरे सामने टिकेगा, और हर एक जीव परमेश्वर को अंगिकार करेगा, सो हम में से हर एक परमेश्वर को अपना अपना लेखा देगा, सो आगे को हम एक दूसरे पर दोश न लगाएं। पर तुम यही ठान लो कि कोई अपने भाई के सामने थेस या ठोकर खाने का कारण न रखे। मैं जानता हूँ और प्रभुईश्यू से मुझे निश्चे हुआ है कि कोई वस्तु अपने आप से अशुध नहीं, परंतु जो उसको अशुध समस्ता है, उसके लिए तो फिर तू प्रेम की रीती से नहीं चलता, जिसके लिए मसी मरा, उसको तू अपने भोजन के द्वारा नाश न कर, अब तुम्हारी भलाई की निंदा न होने पाए, क्योंकि परमेश्वर का राज्य खाना पीना नहीं, परंतु धर्म और मिलाप और वह आनंद है, जो प इसलिए हम उन बातनों का प्रेत्न करें, जिन से मेल मिलाप और एक दूसरे का सुधार हो, भोजन के लिए परमेश्वर का काम न बिगाड़, सब कुछ शुध तो है, परंतु उस मनुष्य के लिए बुरा है, जिसको उसके भोजन करने से ठोकर लगती है, भला तो यह है, क तुना मांस खाए, और ना दाखरस पिये, ना और कुछ ऐसा करे, जिससे तेरा भाई ठोकर खाए, तेरा जो विश्वास हो, उससे परमेश्वर के सामने, अपने ही मन में रख, धन्य है वह, जो उस बात में, जिससे वह ठीक समझता है, अपने आपको दोशी नहीं ठहराता परंतु जो संदेह करके खाता है, वह दंड के योग्य ठहर चुका, क्योंकि वह निश्चे धारणा से नहीं खाता, और जो कुछ विश्वास से नहीं, वह पाप है